हात्रस कान में 121 लोगों की मौत के बाद अब बाबा नाराण हरी के खिलाप लोगों में गुस्सा दिखाई दिने लगा है कल तक जिन घरों बे लोग उसकी पूजा किया करते थे आज वही लोग उसकी तस्वीर को चपलों से पीट रहे हैं लोगों का कहना आए कि बाबा का भी अनकाउंटर होना चाहिए बाबा में कोई सिद्धीन नहीं है इसे पर आपको दिखाते हैं एक रेपॉर्ट एकने बड़े चमतकारी होते बगवान होते तो इतना बड़ा हात्जार ना रोख सकते हो हात्रस की घटना जिसमें 121 जिन्दगी तबाह हो गई किसी के सिर से पिता का साया तो किसी के सिर से मा की ममता चिन गई अब उसी गम और मातम में बाबा नारायन हरी के खिलाब लोगों का गुसा फूर पड़ा है बाबा के खिलाब लोगों में गुसा है बाबा की तस्वीर पर चपलों की बारिश हो रही है बाबा के खिलाब एक्शन की मांग हो रही है अगर पर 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 परमीशन दी है तो प्रमास पर पर खुद देखना चाहिए तो वहां पर पर एक्शन लेता तो यह अतना गुट दुरगटना नहीं गटती अगर सरकारी कोई करमचारी होता यह पिलिस वाला होता दो चार डंडे मार देता उसे इतने लोग की कल तक जिस बाबा को लोग अपना आदश मांते थे बाबा के चरणो की धूल को चूने मात्र से अपनी मुरादे पूरी मानते थे अब सी बाबा के खिलाफ एंण काउंटर की मांग हो रही है दरसल हात्रस कार्ण में बाबा नारायन हरी के खिलाफ अब तक मुकद्बा दर्ज नहीं हो सका है ऐसे में लोगों का मानना है कि बाबा नारायन हरी की वज़े से 121 लोगों की जान गई तो फिर बाबा को माफी नहीं मिलनी चाहिए हम लोग मानते हैं जैवी तो दीड माँ पे एकट्टी हो रही है बैसे को किसके पास जाता है आप विश्वास करते हैं नहीं हम नहीं गरते हैं जी अगर ऐसा ही चमतकार है तो गरीबों के लिए कोई सेबा करें कोई मदद करें गरीबों को लिए कुछ हो रहा है तो दूसरी तरफ हाद रस घटना की जाज रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है S.I.T. की जाज में आयोजकों की बड़ी लापरवाही को वज़ा माना गया आयोजकों की तरफ से घटना को छिपाने की कोशिश की गई तैनात पुलिस कर्मियों से सवाल जवाब हुए सौ लोगों के बयान दर्च किये गए यानि पुलिस की जाज आयोजकों की लापरवाही की तरफ आगे बढ़ रही है और यही वज़ा है कि लोग बाबा को 121 लोगों की मौत का जिम्मेदार मान रहे है यूरो रिपोर्ट नूसिटी